डिलीवरी के बाद होने वाली ब्लीडिंग कितने दिन तक होती है और उस दौरान आपको कौन सा सैनिटरी पैड यूज़ करना चाहिए। डिलीवरी के बाद होने वाली ब्लीडिंग कम से कम पंद्रह दिन और ज़्यादा से ज़्यादा एक महीने तक होती है। ये ब्लीडिंग डिपेंड करती है आपकी ब्रेस्ट फीडिंग जर्नी पर। आप जितना ज़्यादा अपने बच्चे को दूध पिलाते हैं उतना ही जल्दी आपकी ब्लीडिंग कम होने लगती है और जल्दी से ख़त्म हो जाती है। इस दौरान यूज़ किए जाने वाले जो सैनिटरी पैड होते हैं वो मैटरनिटी पैड के नाम से ऑनलाइन और ऑफलाइन ईजिली अवेलेबल होते हैं। तो आपको उस दौरान ऐसे पैड यूज़ करने चाहिए क्योंकि उस दौरान होने वाली ब्लीडिंग बहुत ज़्यादा हैवी होती है। यही एक कारण है डिलीवरी के बाद रेगुलर पैड काम नहीं करते हैं। इन पैड को आप ऑनलाइन परचेज कर सकते हैं। इनका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और कमेंट सेक्शन में दे दूंगी। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। धन्यवाद।